Hello friends, law of crime का ये सेकेंड वीडियो है, पर मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि कोई भी वीडियो लॉ लॉ का कोई भी वीडियो देखने से पहले प्लीज़ आप legal maxim and legal term के वीडियो ज़रूर देखें, क्योंकि यहाँ पे जो मैक्सिम और टर्म्स हैं वो बहुत सारे आपको लॉ से रिलेटेड जो वीडियो हैं उसमें मिलेंगे और ये आपको हेल्पफुल होंगे। इसके अलावा ये लॉ ऑफ क्राइम जो है इसमें मैंने कुछ स्पेसिफिक ऑफेंसेस डील किए हैं जो against the body and against the property है। और ये लॉ ऑफ क्राइम का सेकंड वीडियो आपको किन बातों में हेल्प करेगा, तो पहला CLAT एंट्रेंस में जो principle, facts and options based questions होते हैं उसको सॉल्व करने में हेल्प करेगा। D U LLB entrance examination में आपको ये हेल्प करेगा। प्लस इसमें जो कॉन्सेप्ट दिए गए हैं वो जब आप एलएलबी परस्यू करेंगे, लॉ कोर्स परस्यू करेंगे, वहाँ भी लॉ ऑफ क्राइम समझने में ये कॉन्सेप्ट हेल्प करेगा। तो इस लॉ ऑफ क्राइम का सेकेंड वीडियो आप बहुत ध्यान से देखिए। इसके बाद ये लॉ ऑफ क्राइम का हमने तीन वीडियो बनाया है। पहला और दूसरा कॉन्सेप्ट बेस्ड है और तीसरा वीडियो जो है वो प्रीवियस ईयर्स के क्यू एंड ए है। तो ये तीन वीडियो मिला के आपको comprehensive course of law of crime है for legal aptitude paper in CLAT examination. तो आइए शुरू करते हैं। फर्स्ट हम देख रहे हैं ऑफेंसेस अगेंस्ट ह्यूमन बॉडी। तो ऑफेंसेस अगेंस्ट ह्यूमन बॉडी में कल्पेबल होमिसाइड होता है, murder, wrongful restraint, wrongful confinement, criminal force and assault, kidnapping, abduction. ये sexual offences and unnatural offences although मैंने यहाँ लिस्ट किया है बट ये आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट नहीं है। इसके कुछ क्वेश्चन अगर कहीं क्वेश्चन आंसर प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आंसर में आता है तो वहाँ हम लोग डील करेंगे। तो आइए एक एक करके देखते हैं हम लोग कि कैसे ये कल्पेबल होमिसाइड, मर्डर वगैरह का कॉन्सेप्ट है। पहला है कल्पेबल होमिसाइड। तो यहाँ पे देखिए ये कल्पेबल होमिसाइड ऑल टुगेदर तीन शब्दों से मिलकर बना है। एक है कल्पेबल, दूसरा होमी, तीसरा साइड। कल्पेबल मीन्स होता है punishable, homi means human being, cide means killing. तो homicide means killing of a man by another man और कल्पेबल मीन्स अनलॉफुल। यहाँ पे होमिसाइड जो है वो दो तरह का है, एक है लॉफुल और दूसरा है अनलॉफुल।
लॉफुल, एक कंट्री दूसरे कंट्री के सोल्जर को मारता है ड्यूरिंग वार तो वो लॉफुल किलिंग है। अनलॉफुल, जो सोसाइटी में अगर एक आदमी दूसरे आदमी को मारता है तो वो अनलॉफुल हुआ। ठीक है, अब देखिए इसके बाद ये जो कल्पेबल होमिसाइड है, एक कॉन्सेप्ट आपको पता होगा जीनस और स्पेसीज का। तो कल्पेबल होमिसाइड जीनस है और मर्डर जो है वो स्पेसीज है। Means all murders are culpable homicide but all culpable homicide are not murder. ठीक है, तो यानी कि कल्पेबल होमिसाइड को हमने दो तरह से क्लासिफाई किया। पहला culpable homicide amounting to murder, जिसको हम लोग सिंपल मर्डर कहते हैं, और दूसरा culpable homicide not amounting to murder. इसमें क्या होता है कि जो पनिशमेंट होती है वो मर्डर की अपेक्षा कुछ कम होती है और इवन कुछ केसेस में कोई लायबिलिटी, क्रिमिनल लायबिलिटी नहीं बनती है। तो दोनों में अंतर क्या है? तो दोनों में देखिए, पहला क्रिमिनल इंटेंशन और नॉलेज दोनों में होना चाहिए। डिफरेंस किस चीज में है तो फिर तो डिफरेंस है डिग्री ऑफ क्रिमिनलिटी में। एक, जब हम मर्डर की बात करते हैं तो इंटेंशन पूरी तरह होता है कि जो ऑफेंडर है वो विक्टिम को मार दे, तो वैसे में डिग्री ऑफ क्रिमिनलिटी अधिक होती है और इसलिए मर्डर जो है वो ज़्यादा सीवियर पनिशमेंट लेकर आता है as compare to culpable homicide. Murder क्या है? मर्डर अनलॉफुल किलिंग है, ठीक है, of one human being by another human being. कैसे? तो विदाउट जस्टिफिकेशन और वैलिड एक्सक्यूज, मतलब अगर कोई जस्टिफिकेशन हो किलिंग का या कोई वैलिड एक्सक्यूज हो किलिंग का, तो मे बी मर्डर जो है वो कन्वर्ट हो जाए culpable homicide not amounting to murder में। ठीक है, आगे देखिए कब कल्पेबल होमिसाइड जो है वो मर्डर कहलाएगा। तो section 300 culpable homicide amounting to murder यानी कि सिंपली मर्डर को डिफाइन करता है। उसमें बोलता है कि जब कुछ एक्सेप्शंस हैं उनको छोड़ के, वो एक्सेप्शन ऑलरेडी 300 में ही, सेक्शन 300 में ही प्रोवाइडेड है, तो उन एक्सेप्शन को छोड़ के कल्पेबल होमिसाइड मर्डर होता है। कब? जब जिस एक्ट से मर्डर हुआ है, जिस एक्ट से किलिंग हुई, वो is done with the intention, मतलब अगर offender intention of causing death तो मैं बता रहा था पहला इंटेंशन ऑफ कॉजिंग डेथ है, मतलब अगर इंटेंशन है डेथ कॉज करने की तब तो कल्पेबल होमिसाइड मर्डर होगा। दूसरा इंटेंशन है कोई ऐसा बॉडी इंजरी कराने के लिए, ऑफेंडर के पास ऐसा इंटेंशन है या ऑफेंडर ऐसा कोई बॉडी इंजर, बॉडीली इंजरी करता है विक्टिम को इस इंटेंशन के साथ, और ऑफेंडर ये जानता है कि वो बॉडीली इंजरी जो है वो विक्टिम का डेथ कॉज करेगा। तो ये दो कंडीशन हुए। तीसरा कंडीशन जो है कि ऐसा इस इंटेंशन के साथ कोई ऐसा बॉडीली इंजरी करता है जो कि डॉक्टर की राय में, मतलब यहाँ sufficient in ordinary course of nature to cause death, मतलब अगर एक्स ने वाई को, को ऐसा इंटेंशनली बॉडी इंजरी किया जो मेडिकल ओपिनियन में मेडिकल ओपिनियन में ये कहता है कि वो सफिशिएंट था वाई का डेथ कॉज करने के लिए, तो माना जाएगा कि कल्पेबल होमिसाइड इज मर्डर। और चौथा जो है जिस कंडीशन में कल्पेबल होमिसाइड मर्डर कहलाएगा वो ये है कि ऑफेंडर को यानी एक्यूज को पता था कि जो एक्ट वो कर रहा है वो इतना डेंजरस है कि वो हर एक पॉसिबिलिटी में विक्टिम का डेथ कॉज करेगा, या कोई ऐसा बॉडीली इंजरी है जो कि उसका डेथ कॉज करेगा, या ऐसा रिस्क या ऑफेंडर ऐसा रिस्क ले रहा है जो विक्टिम का डेथ कॉज करेगा एटसेट्रा। तो इस तरह से हम देखते हैं कि मर्डर जो है, सॉरी कल्पेबल होमिसाइड जो है वो चार कंडीशंस में मर्डर में कन्वर्ट हो जाता है। ठीक है, आइए देखते हैं कब कल्पेबल होमिसाइड मर्डर नहीं है। मतलब कुछ ऐसे केसेस है जहां पे कल्पेबल होमिसाइड जो है वो मर्डर नहीं है। क्या कंडीशन है? तो सेक्शन 300 में पांच एक्सेप्शन दे रखे हैं उस केसेस में अगर किसी ह्यूमन, एक ह्यूमन बीइंग ने यानी कि एक्स ने वाई को मार दिया जान से, और अगर ये पांच एक्सेप्शंस एक्स को अवेलेबल हैं तो culpable homicide will not be amount to murder, right. पहला देखिए ग्रेव एंड सडन प्रोवोकेशन। एक मूवी आई थी रुस्तम, उसे अगर मौका मिले तो जरूर देखिएगा। उसमें ये ग्रेव एंड सडन प्रोवोकेशन को बहुत डिटेल में डील किया गया था। और ये जो रुस्तम मूवी है एक आईपीसी का बहुत फेमस केस है, K M Nanavati versus state of Maharashtra.
ये केस आप याद रखेंगे क्योंकि कभी-कभी इससे पूछ सकता है आपसे सवाल। इसमें दो चीजें हुई थी, एक तो ये जो मैंने बताया ग्रेव एंड सडन प्रोवोकेशन का डिफेंस इसमें लिया गया था, और दूसरा इससे जूरी ट्रायल का सिस्टम इंडिया में खत्म हुआ था। Jury trial, jury trial system was abolished. ठीक है, तो पहला अगर grave and sudden provocation, suppose X ने वाई को कुछ बोल दिया, एक्स ने वाई को कुछ बोल दिया जिससे वाई जो है अपना सेल्फ कंट्रोल खो दिया और एक्स को मार दिया, तो ऐसे केस में चूँकि एक्स ने grave and sudden provocation Y को दिया था और वाई ने उस ग्रेव एंड सडन प्रोवोकेशन के इन्फ्लुएंस में अपना सेल्फ कंट्रोल खोया और एक्स को मार दिया, तो यहाँ पे ये culpable homicide not amounting to murder होगा। Second, causing death while exercising right to private defence. ये राइट टू प्राइवेट डिफेंस मैंने first video of law of crime में पढ़ाया है। तो जब हम right to private defence exercise करते हैं और उस राइट टू प्राइवेट डिफेंस को एक्सरसाइज करते हुए अगर हम थोड़ा एक्सीड कर जाते हैं और किसी को जान से मार देते हैं, तो वहां पे हमें थोड़ा सा डिफेंस मिलेगा, culpable homicide will not amounting to murder हो जाएगा। तीसरा, death caused by a public servant while exercising his official duty and exceeds the power given to him. मान लीजिए कि ये एक पब्लिक सर्वेंट है, सपोज ये पुलिस ऑफिसर है और बी को अरेस्ट करने गया है जो कि एक चोर है। अब ये कोशिश करेगा कि बी को अरेस्ट कर ले, लेकिन बी भागने की कोशिश कर रहा है, तो यह अपना मैक्सिमम पावर अप्लाई करेगा बी को रोकने के लिए। और अगर बी भागता है, ये इसको बोलता है आइदर स्टॉप और I will shoot you, इसके बाद ही बी भागता है, ये इसके पैर को निशाना बना के शूट करता है, लेकिन उसी समय ये डक कर जाता है, यानी बैठ जाता है और गोली इसके पीठ में लगती है और बी की डेथ हो जाती है। तो यहाँ पे क्या है कि पावर गिवन टू ये वो चीज पब्लिक सर्वेंट वो एक्सीड कर जाता है और डेथ कॉज करता है, तो यहाँ भी culpable homicide not amounting to murder होगा। नेक्स्ट जो एक्सेप्शन है, <clears throat> death caused without premeditation, without premeditation in sudden fight in the heat of passion. X and Y के बीच झगड़ा हो रहा है, ठीक है, झगड़ा होते हुए कि, किसी मतलब नॉर्मल एब्यूजिव वर्ड से शुरू हुआ और हाथापाई होने लगे, और इसी बीच बिना कोई प्री मेडिटेशन के यानी बिना पूर्व नियोज पूर्व योजना के एक्स ने वाई को जान से मार दिया। तो ऐसे केस में क्या है कि यहाँ पे जो ये कल्पेबल होमिसाइड होगा वो नॉट अमाउंटिंग टू मर्डर होगा।
ठीक है। और पांचवा है death caused with the consent. एक लीगल मैगजीम आपको मिला होगा लीगल मैगजीम वीडियो में, वोलेंटाई नॉन फिट इंजूरिया, ठीक है, नॉन फिट इंजूरिया, यानी कि जब आप कंसेंट कर देते हैं और कंसेंट की वजह से अगर कोई इंजुरी होती है तो आपको, आप जो ऑफेंडर है उसको सू नहीं कर सकते, उसके खिलाफ प्रोसिक्यूशन नहीं चला सकते। आगे देखिए इलस्ट्रेशन है जहां पे ये मर्डर के इलस्ट्रेशंस हैं। पहला, ये ने जेड को शूट किया है किस इंटेंशन के साथ, टू किल जेड। जेड मर जाता है तो ये लायबल होगा मर्डर के लिए। सेकंड, ए को पता है कि जेड को कोई ऐसा डिजीज है कि एक जोर का मुक्का उस पर अगर पड़े तो जेड की डेथ हो जाएगी, तो और ए स्ट्राइक ए मारता है और इस इंटेंशन की से कि उसी डिजीज के तहत उसका बॉडीली इंजरी होगा और इस ब्लो से जेड की डेथ हो जाती है, तो ए इज गिल्टी है। इसको ऐसे समझिए, सपोज एक्स एंड वाई है, वाई का स्प्लीन है वो एनलार्ज है और डॉक्टर ने ये ओपिनियन दिया है कि अगर स्प्लीन इसका रैप्चर करता है किसी भी चोट से तो वाई की डेथ हो जाएगी, और ये एक्स को पता है, ये जानते हुए भी एक्स इसको एक जोर का मुक्का स्प्लीन के पास मारता है, स्प्लीन रप्चर हो जाती है और वाई की डेथ होती है, तो यहाँ पे एक्स लायबल होगा मर्डर के लिए। नेक्स्ट जो है ये इंटेंशनली गिव्स जेड ये शॉर्टकट, मतलब ये इंटेंशनली जेड को तलवार से मारता है जो कि सफिशियंट है डेथ कॉज करने के लिए। तो ऐसे केस में अगर जेड की डेथ हो जाती है तो ये will be guilty for murder. यहाँ पे ये देखिए, ये का इंटेंशन जेड को मारने का नहीं था, लेकिन उस पार्टिकुलर घाव को करने का था, उस पार्टिकुलर जख्म को पहुंचाने का था, जो जख्म ऑर्डिनरी कोर्स ऑफ नेचर में सफिशियंट है किसी का डेथ कॉज करने के लिए। तो या इस केसेस में जो ऑफेंडर है वो लायबल होगा मर्डर के लिए। अब आइए नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं, क्रिमिनल नेग्लिजेंस। क्रिमिनल नेग्लिजेंस, इसको समझने से पहले समझिए कि नेग्लिजेंस होता क्या है। तो नेग्लिजेंस होता है कि अगर किसी पर्सन के पास कोई ड्यूटी है, किसी चीज़ को करने की ड्यूटी है, यानी कि वो ड्यूटी बाउंड है कोई चीज़ करने के लिए और वो उसको नहीं करता है, ठीक है, कब कैसे, मान लीजिए कि कोई एक प्रूडेंट मैन है, प्रूडेंट मीन्स ऑर्डिनरी, हम आप जो नॉर्मल है, अगर वो करता उस सिचुएशन में और ऑफेंडर नहीं करता है तो माना जाएगा कि ये नेग्लिजेंस है, ठीक है।
दूसरा, एक तो हुआ कि ओमिट करता है कुछ ऐसा करने के लिए जो नॉर्मल पर्सन करता, और दूसरा ऐसा चीज करता है जो नॉर्मल पर्सन नहीं करता, तो ऐसे सिचुएशन को हम कहेंगे नेग्लिजेंस। तो नेग्लिजेंस देख लिया हमने, तो अब देखिए कि क्रिमिनल नेग्लिजेंस क्या है। क्रिमिनल नेग्लिजेंस में क्या होता है कि ये जो नेग्लिजेंस है वो ग्रॉस हो जाता है, मतलब नेग्लिजेंस का जो एग्रावेटेड फॉर्म है, बढ़ा हुआ है, मतलब बहुत ज़्यादा नेग्लिजेंट, तो उसको हम बोलते हैं क्रिमिनल नेग्लिजेंस। ठीक है, तो criminal negligence is the gross neglect and failure to exercise that reasonable and proper care and precaution to guard against injury. मतलब जो ड्यूटी बाउंड था वो नहीं करता है और कुछ ज़्यादा ही केयरलेसनेस शो करता है, तब हम बोलेंगे उसको क्रिमिनल नेग्लिजेंस। यानी कि जो ड्यूटी है कुछ करने की या ड्यूटी है कुछ ना करने की, उसको नेग्लिजेंटली करता है कोई, तो और वो भी ग्रॉस नेग्लिजेंट, तब ऐसे सिचुएशन में उसकी लायबिलिटी ज़्यादा होगी, ऑफेंडर की लायबिलिटी ज़्यादा होगी, और जो जिस ऑफेंस के लिए वो लायबल होगा उस ऑफेंस को हम बोलेंगे क्रिमिनल नेग्लिजेंस। देखिए कंस्टिट्यूएंट ऑफ क्रिमिनल नेग्लिजेंस, इसको समझिए, आपको बहुत अच्छे से क्रिमिनल नेग्लिजेंस समझ में आ जाएगा। पहला, अब देखिए एक एक्स जो है वो ऑफेंडर है और वाई एक विक्टिम है। ठीक है, ये ऑफेंडर है और ये विक्टिम है। तो एक्स यानी ऑफेंडर का लीगल ड्यूटी था किस चीज की, टू एक्सरसाइज ड्यू केयर। ठीक है, अब ये ड्यू केयर नहीं एक्सरसाइज करता, यानी कि उसके ड्यूटी की ब्रीच हुई है। ठीक है, और इस ब्रीच ऑफ ड्यूटी की वजह से कंसिक्वेंस कंसिक्वेंशियल डैमेज हुआ है किसको, तो विक्टिम को। ड्यूटी इसकी थी, ड्यू, इसने ड्यूटी नहीं की, जिसके वजह से विक्टिम को नुकसान हुआ, तब हम कहेंगे कि ये नेग्लिजेंट था। एग्जाम्पल देखिए, ये parent who leaves a two years child alone in the house in order to go a bar and have a good time may face the charge of criminal negligence. अब दो साल के बच्चे को घर में छोड़ के उसके माता पिता बाहर जा रहे हैं एंजॉय करने के लिए, तो ये क्रिमिनल नेग्लिजेंस कहला सकता है। दूसरा देखिए, अगर आप कार ड्राइव कर रहे हैं, मान लीजिए कि कोई क्राउडेड एरिया है, ठीक है, मार्केट वगैरह लगा हुआ है, और यहाँ पे प्रिस्क्राइब लिमिट है सपोज 20 किलोमीटर पर आवर, और आप इसके बियॉन्ड जा रहे हैं, तो ये क्रिमिनल नेग्लिजेंस के अंतर्गत आएगा।
नेक्स्ट जो कंसेप्ट है वो है रॉन्गफुल रिस्ट्रेंट। रॉन्गफुल रिस्ट्रेंट का मतलब क्या होता है? अगर किसी पर्सन के पास कहीं जाने की इच्छा हो और उसे जाने का अधिकार भी हो और इस अधिकार को छीना जाता है, तब हम बोलते हैं रॉन्गफुल रिस्ट्रेंट। ठीक है, एग्जाम्पल देखिए कि ये एक रास्ता है, ठीक है, ये के पास राइट है इस रास्ते को पार करने का, ठीक है, बी इस रास्ते को रोक लेता है। ऑल्दो ए के पास एक अल्टर, अल्टरनेटिव रास्ता भी है, ए के पास एक अल्टरनेटिव रास्ता भी है जहां से वो जाके ये आगे का जर्नी कंटिन्यू कर सकता है, लेकिन ये चाहता है कि समय बचाए और इसके पास राइट भी है इस जाने को, इधर से जाने को, लेकिन बी यहाँ ऑब्स्ट्रक्ट करता है, तो यहाँ पे बी जो है वो रॉन्गफुल रिस्ट्रेंट के लिए लायबल होगा। ठीक है, नेक्स्ट कंसेप्ट देखिए, रॉन्गफुल कंफाइनमेंट। रॉन्गफुल कंफाइनमेंट जो है ये रॉन्गफुल रिस्ट्रेंट का एग्रावेटेड फॉर्म है, उससे थोड़ा सा और ये एग्रावेटेड है, ज़्यादा बड़ा है। इसमें क्या होता है कि जैसे मैंने अभी बताया था, रॉन्गफुल रिस्ट्रेंट में किसी एक पार्टिकुलर डायरेक्शन में जाने से रोका जाता है। ठीक है, ये आपका हुआ रॉन्गफुल रिस्ट्रेंट। लेकिन जब हम रॉन्गफुल कंफाइनमेंट की बात करते हैं तो किसी पर्सन अगर एक्स है तो इसको एक पार्टिकुलर सरकम सरकमफेरेंस के बाहर जाना अलाउड नहीं है। मान लीजिए कि यहाँ पे दरवाजा था, एक्स को यहाँ पुश कर दिया गया, दरवाजा बंद कर दिया गया, तो ये कमरे के चारों ओर घूम सकता है, इसके अलावा कहीं नहीं जा सकता है। तो ये हुआ रॉन्गफुल कंफाइनमेंट। एग्जाम्पल देखिए, ये causes Z to go within ये वॉल्ड स्पेस, जो मैंने एग्जाम्पल दिया कि किसी कमरे में एक को एक्स को घुसा दिया और बाहर से लॉक कर दिया गया, तो एक्स मूव तो कर सकता है बट इस कमरे के बियॉन्ड नहीं मूव कर सकता, तो ये रॉन्गफुल कंफाइनमेंट हुआ। सेकंड है कि एक हॉल है और यहाँ पे एक आदमी को गन के साथ बैठा दिया गया है और एक्स इसके अंदर है, तो ये जो गनमैन है वो बोलता है कि अगर तुम बाहर आए तो गोली चला दूंगा। तो ऑल्दो दरवाजा खुला है, एक्स बाहर जा सकते हैं, लेकिन जैसे ये बाहर निकलेगा गनमैन बोलता है कि गोली मार दूंगा, तो ये भी रॉन्गफुल कन्फाइनमेंट हुआ, क्योंकि इस कंडीशन के साथ एक्स सिर्फ इस हॉल में मूव कर सकता है, इससे बाहर नहीं जा सकता है। अगला कंसेप्ट है क्रिमिनल फोर्स का।
क्रिमिनल फोर्स को समझिए। एक्स वाई के खिलाफ एक फोर्स यूज करता है, फोर्स यूज करता है। इंटेंशन क्या है कि एक्स को एनॉय करेगा या कोई ऑफेंस कमिट करेगा, मतलब एक्स फोर्स का यूज करते हुए वाई के खिलाफ कोई ऑफेंस कमिट करेगा या इसको कोई इंजुरी कॉज करेगा या कोई फियर कॉज करेगा या एनॉय करेगा या कोई ऑफेंस करेगा। तो जब ये फोर्स इस पर्पस से, इस इंटेंशन से यूज किया जाता है कि वाई को इंजोर करे, वाई के खिलाफ कोई ऑफेंस करे, वाई को एनहांस करे, तो ऐसे फोर्स को हम बोलते हैं क्रिमिनल फोर्स। ठीक है, तो इस केस, इस केस में एक्स ने वाई के खिलाफ क्रिमिनल फोर्स यूज किया। कब? जब एक्स का इंटेंशन था फोर्स का यूज करते हुए वाई के खिलाफ कोई ऑफेंस करना, वाई को एनॉय करना, वाई के माइंड में फियर क्रिएट करना, ठीक है, या वाई को इंजोर करना, तो ये हुआ क्रिमिनल फोर्स। एग्जाम्पल देखिए, ए ने एक औरत का पर्दा खींच लिया, तो पर्दा खींच लिया, इंटेंशन क्या था कि उसे एनॉय करेगा और उसका कंसेंट भी नहीं है, मतलब वीमेन का कंसेंट के बिना ए ने वीमेन का जो पर्दा या बुर्का कहेंगे उसे खींच लिया, और इससे क्या हुआ कि वीमेन जो है वो एनॉयड हो गई या डर गई। तो ऐसे केस में कहेंगे कि ए ने क्रिमिनल फोर्स का ऑफेंस कमिट किया है। दूसरा एग्जाम्पल देखिए, ए ने एक कुत्ते को दौड़ा दिया जेड के पीछे, और वो भी बिना जेड के कंसेंट से। तो अब जेड को या तो इंजुरी हो गई या वो डर गया कुत्ते से, तो ऐसे केस में हम कहेंगे कि ए ने जेड के खिलाफ क्रिमिनल फोर्स इस्तेमाल किया। नेक्स्ट जो कंसेप्ट है वो है असॉल्ट। असॉल्ट का मतलब क्या है? तो अगर ऐसा कोई एक्ट जिससे विक्टिम को ये लगे कि ऑफेंडर इसके खिलाफ क्रिमिनल फोर्स इस्तेमाल करने वाला है, मतलब एक्स का कोई ऐसा एक्ट जिससे वाई को ये लगे कि एक्स उसके खिलाफ क्रिमिनल फोर्स इस्तेमाल करने वाला है, उसको हम असॉल्ट बोलते हैं। ठीक है, अब इसमें देखिए एक्सप्लेनेशन है, mere words do not amount to an assault. मतलब अगर एक्स सिर्फ दूर से ही चिल्ला रहा है कि मैं तुम्हें मारूंगा, मैं तुम्हें मारूंगा, दूर से ही चिल्ला रहा है, तो ये असॉल्ट नहीं होगा। लेकिन उसके साथ अगर ये पत्थर उठा के बोलता है कि मैं तुम्हें मारूंगा और पत्थर दिखाता है, तो ये असॉल्ट कहलाएगा। ठीक है, एग्जाम्पल देखिए, ये शेक्स his fist, मुक्का हिलाते हुए बोलता है जेड को कि मैं तुम्हें मारूंगा, तो जेड को अगर ये बिलीव होता है कि नहीं ये जो है वो मुक्का मार देगा, तो इसको हम बोलेंगे कि ये has committed the offence of assault. अब आइए देखते हैं कंसेप्ट ऑफ किडनैपिंग। किडनैपिंग में का मतलब क्या होता है? तो अगर कोई मेल 16 इयर्स से कम एज का हो या कोई फीमेल 18 इयर्स से कम एज की हो, ये दो लोगों का अगर कोई ऑफेंडर कहीं ले जाता है या उसको एल्योर करके ले जाता है, मतलब जबरदस्ती ले जाता है या एल्योर करके ले जाता है, कहाँ से? तो जो लॉफुल गार्जियनशिप है उस बच्चे का, मतलब अगर मेल है तो 16 साल से छोटे मेल का, 18 साल से छोटी फीमेल का, अगर लॉफुल, लॉफुल गार्जियनशिप के कस्टडी से बाहर ले जाता है। इसके अलावा दो चीज़ें बताई मैंने, माइनर, इसमें अगर मेल है तो लेस देन 16 ईयर, फीमेल है तो लेस देन 18 ईयर्स, और इसके अलावा अगर कोई पर्सन विथ अनसाउंड माइंड है, ठीक है, तो ये तीन तरह के लोगों का अगर कोई ऑफेंडर लॉफुल कस्टडी से ले जाता है तो उसको हम किडनैपिंग बोलते हैं, ठीक है। और लॉफुल गार्जियनशिप जो है, लॉफुल गार्जियनशिप, अब सपोज ये फादर और सन है, सन का एज लेस देन 16 इयर्स है, तो यहाँ पे फादर इसका नेचुरल गार्जियन है। अगर एस अपनी दीदी के यहाँ जाता है, मतलब अपनी सिस्टर के यहाँ जाता है, तो उस केस में जो एस का जो गार्जियन होगा वो उसके सिस्टर एंड उसका ब्रदर इन लॉ होगा, ठीक है। तो यहाँ से भी अगर एस का किडनैपिंग होता है या एक्स को सॉरी एस को ले जाया जाता है तो ये किडनैपिंग फ्रॉम लॉफुल गार्जियन कहलाएगा। नेक्स्ट जो इसका देखिए एक एक्सेप्शन है। एक्सेप्शन क्या है कि अगर कोई एक पर्सन है, सपोज यहाँ एक्स है और ये एस है, एस जो है वो एक्स का इलेजिटिमेट सन है और एक्स को लगता है कि he is the rightful guardian और वो गुड फेथ में एस को ले जाता है, तो ये किडनैपिंग नहीं कहलाएगा। लेकिन अगर ये एक्स एस को ले जाता है विथ इंटेंशन कि इससे भीख मंगवाएगा, तो यहाँ पे एक्स का इंटेंशन सही नहीं है, तो ये जो ऑफेंस है वो कहलाएगा किडनैपिंग, ठीक है। नेक्स्ट देखिए एबडक्शन। एबडक्शन और किडनैपिंग में जो मेजर डिफरेंस है वो ये है कि किडनैपिंग में हमने देखा था एज हो, एज लिमिट होती है। मेल के केस में लेस देन 16 इयर्स और फीमेल के केस में लेस देन 18 इयर्स। पर एबडक्शन के केस में age of the victim is immaterial. तो यहाँ अंतर क्या है? किडनैपिंग में दो टर्म देखे थे हमने, टैक्स अवे और एंटाइसिंग, ये दो थे किडनैपिंग में। और एबडक्शन में क्या होता है, या तो फोर्सफुली या डिसीटफुल मीन से, मतलब छल से, फोर्सफुली या छल से किसी भी व्यक्ति को कोई ले जाता है कहीं दूसरे जगह, तो उसको हम बोलते हैं एबडक्शन। देखिए एबडक्शन का एसेंशियल इंग्रेडिएंट्स क्या है, तो पहला फोर्सफुल कंपल्सन और इंड्यूसमेंट, मतलब जबरदस्ती ले जाएगा या छल पूर्वक ले जाना, ठीक है। और ऑब्जेक्ट ऑफ सच कंपल्सन मतलब फोर्सफुल ले जाना या इंड्यूस करके ले जाना एक जगह से दूसरे जगह, ठीक है। तो इन दो, अगर ये दोनों इंग्रेडिएंट हैं तो ये ऑफेंस ऑफ एबडक्शन कहलाएगा। अब देखते हैं ऑफेंसेस अगेंस्ट प्रॉपर्टी। अभी तक हम लोग देख रहे थे ऑफेंसेस अगेंस्ट ह्यूमन बॉडी, अब आ गया है ऑफेंसेस अगेंस्ट प्रॉपर्टी। तो ये ऑफेंसेस अगेंस्ट प्रॉपर्टी होता क्या है? तो ऑफेंसेस अगेंस्ट प्रॉपर्टी वैसे ऑफेंसेस को कहेंगे जो किसी इंडिविजुअल के अगेंस्ट में नहीं होता है, यानी किसी ह्यूमन बीइंग के अगेंस्ट नहीं होता है, पर किसके अगेंस्ट होता है? Against any property. अब ये जो अगेंस्ट प्रॉपर्टी होता है ये दो तरह से हो सकता है। पहला कि प्रॉपर्टी को चुरा लिया जाए या ले हटा लिया जाए, किसके पोजीशन से? जो ऑनर है उसके पोजीशन से। इसका एग्जांपल देखिए, थेफ्ट, एक्सटॉर्शन, रॉबरी एटसेट्रा। और सेकंड जो है उसमें क्या होता है कि जो ऑफेंडर है वो प्रॉपर्टी को डिस्ट्रॉय कर देता है, ठीक है। फर्स्ट केस में प्रॉपर्टी डिस्ट्रॉय नहीं होती, ये ऑनर्स, लेकिन ऑनरशिप उसको, ऑनर जो है प्रॉपर्टी का वो उसको खो देता है और वो प्रॉपर्टी ऑफेंडर के पास आ जाती है। सेकंड में ऑफेंडर जो है वो प्रॉपर्टी को डिस्ट्रॉय कर देता है। इसका एग्जाम्पल है मिसचीफ। हम लोग इसको एक एक करके आगे देखेंगे। तो ऑफेंसेस अगेंस्ट प्रॉपर्टी में हम क्या-क्या देखेंगे पहले वो देखिए। थेफ्ट, एक्सटॉर्शन, रॉबरी, डकैती, criminal misappropriation, criminal breach of trust, ठीक है। इसके बाद चीटिंग देखेंगे, मिसचीफ देखेंगे, क्रिमिनल ट्रेसपास देखेंगे। ये रिसीविंग स्टोलन प्रॉपर्टी जो है वो हम क्वेश्चन एंड आंसर का जो वीडियो है उसमें हम डील करेंगे। तो एक एक करके हम देखते हैं ये सारे ऑफेंसेस को।
तो पहला है थेफ्ट। थेफ्ट में होता क्या है, सपोज वो एक ऑनर है कोई गुड्स का। एक चीज ध्यान रखिएगा, थेफ्ट हमेशा जो होता है वो मूवेबल प्रॉपर्टी का होता है, ठीक है। तो, तो थेफ्ट में जैसा मैं बता रहा था कि क्या-क्या इसके इंग्रेडिएंट होते हैं, तो पहला है कि डिसऑनेस्ट टेकिंग होता है। डिसऑनेस्ट टेकिंग किसका, तो मूवेबल प्रॉपर्टी का, ठीक है। कहाँ से, तो ऑनर्स जो है उसके पोजीशन से, और without the consent of owner. अब सपोज एक्स जो है वो वाई का पर्स ले जाता है बिना वाई को बताए, किस इंटेंशन से कि ये उसके पोजीशन से निकाल लेगा, इसको लॉस करवा देगा, ठीक है। तो ये कहलाएगा कि एक्स ने क्या कमिट किया, तो थेफ्ट। इसमें एक चीज और ध्यान रखिएगा कि सपोज ये एक घर है, किसका घर है, वाई का। एक्स आता है, यहाँ पे देखता है कि कहीं पे ये 500 रुपये का नोट पड़ा हुआ है, ठीक है। और एक्स ये एक्स सोचता है कि अभी इस 500 के नोट को मैं कारपेट के नीचे डाल देता हूँ और बाद में जब लोगों का ध्यान नहीं रहेगा तो कारपेट के नीचे से उठा के ले जाऊंगा। तो ऑल्दो ये नोट जो है वो वाई के घर में ही है, लेकिन एक्स ने जैसे ही इस नोट को मूव किया ये थेफ्ट हो जाएगा। ये कॉन्सेप्ट को ध्यान रखिएगा, आगे भी काम आएगा। एग्जाम्पल देखिए थेफ्ट का। <clears throat> ए जो है वो जेड के ग्राउंड पे, सॉरी यहाँ ग्राउंड होगा, जेड के ग्राउंड से पेड़ काटता है। तो पेड़ अगर आप आगे चल के पढ़ेंगे तो पेड़ जो होता है वो इमूवेबल प्रॉपर्टी है, लेकिन जैसे ही इसको काट दिया जाएगा तो ये मूवेबल प्रॉपर्टी हो जाएगा। और जैसे ही कटा, ये ने इस इंटेंशन से कि पेड़ को काट के ले जाना है, पेड़ को जैसे ही काटा तो कहलाएगा कि ये has committed the offence of theft. दूसरा एग्जाम्पल देखिए, ये क्या करता है कि एक खाना या कुछ रखता है अपने पॉकेट में, किस इंटेंशन के साथ कि कुत्ता उसको सूंघ के उसके पीछे पीछे जाएगा और जेड के पोजीशन से बाहर चला जाएगा, जेड को नुकसान हो जाएगा, रॉन्गफुल लॉस हो जाएगा। तो कहलाएगा कि जैसे ही कुत्ता ए को फॉलो करना शुरू किया वैसे कहलाएगा कि ए ने थेफ्ट कमिट किया, ठीक है। नेक्स्ट जो है एग्जाम्पल है कि ए, यहाँ पे ये क्या है, ऑफेंडर है, जेड का सर्वेंट है। जेड ने इसको एक प्लेट रखने को दिया और उस प्लेट के साथ ये भाग गया, तो ये थेफ्ट कहलाएगा। क्यों थेफ्ट कहलाएगा? क्योंकि ये जो है वो जेड का सर्वेंट था और जेड ने जब इसको प्लेट रखने को दिया तो ये कहलाएगा कंस्ट्रक्टिव पोजीशन। कंस्ट्रक्टिव पोजीशन है ए का, तो ऐसे में अगर वो ये लेके चला जाता है प्रॉपर्टी तो कहलाएगा कि ये ना थेफ्ट कमिट किया है। ठीक है, थेफ्ट के बाद जो कॉन्सेप्ट है वो है एक्सटॉर्शन। तो देखिए एक्सटॉर्शन और थेफ्ट में जो बेसिक डिफरेंस है वो क्या-क्या है। तो जो पहला डिफरेंस है, प्रॉपर्टी किसी भी तरह का हो सकता है, मूवेबल या इमूवेबल। पहला डिफरेंस ये है। दूसरा डिफरेंस क्या है कि थेफ्ट के केस में प्रॉपर्टी का डिसऑनेस्ट टेकिंग अवे था, डिसऑनेस्ट टेकिंग अवे, और एक्सटॉर्शन में डिलीवरी ऑफ प्रॉपर्टी होता है। ठीक है, तो डिलीवरी ऑफ प्रॉपर्टी कैसे? तो जिसका प्रॉपर्टी एक्यूज्ड या ऑफेंडर ले रहा है उसको वो कंपेल करता है फियर में रख के। ठीक है, पढ़ते हैं एक बार। Whoever intentionally puts any person in fear of any injury to that person or to any other per, uh, any other and thereby dishonestly induces the person so put in fear to deliver to any person any property or valuable security or anything signed or sealed which may be converted into valuable security commits extortion. इसको एग्जाम्पल से समझिए। एक्स वाई पे एक गन तानता है, ठीक है, या एक्स वाई को बोलता है कि अगर तुम मुझे पैसे नहीं दोगे, पैसे मतलब बोलता है कि अपने पैसे मुझे दे दो नहीं तो मैं तुम्हें जान से मार दूंगा। या ये वाई अपने बेटे के साथ जा रहा है तो एक्स क्या करता है, एस पे गन तान देता है और बोलता है कि अपने पास जो तुम्हारे पास जो पैसे हैं वो दे दो नहीं तो एस को गोली मार दूंगा। तो ये दोनों केसेस में क्या है कि वाई पैसे डिलीवर करता है, एक्स को देता है। तो ये जो केस हुआ, ये जो एग्जांपल है वो एक्सटॉर्शन का है। एक्सटॉर्शन का एग्जांपल मैं आगे भी बताऊंगा। देखिए ये क्या करता है, धमकी देता है डिफेमेटरी वर्ड्स पब्लिश करने के लिए जेड के खिलाफ और बोलता है कि अगर तूने पैसे नहीं दिए तो मैं तुम्हारा डिफेमेशन कर दूंगा। और अगर इस थ्रेट से जेड जो है वो पैसे दे देता है तो ये कहेंगे कि ये has committed the offence of extortion.
नेक्स्ट देखिए, ये धमकी देता है जेड को कि अगर जेड ने एक पेपर को साइन एंड डिलीवर नहीं किया ए को, तो जो जेड का बच्चा है उसको किडनैप कर लेगा, रॉन्गफुली कन्फाइन कर लेगा। ठीक है, तो अगर ये काम, ये जो है जेड को ऐसा थ्रेटन देता है और उसके कंसिक्वेंस में जेड जो है वो डॉक्यूमेंट साइन करके डिलीवर कर देता है, तो ऐसे केस में हम बोलेंगे कि ए ने ऑफेंस ऑफ एक्सटॉर्शन कमिट किया। नेक्स्ट जो है वो देखिए रॉबरी। रॉबरी ये जो है, रॉबरी जो है थेफ्ट या एक्सटॉर्शन का एग्रावेटेड फॉर्म है। मतलब रॉबरी में या तो थेफ्ट होगा या एक्सटॉर्शन होगा। तो कब थेफ्ट रॉबरी माना जाएगा इसको देखिए। तो अगर थेफ्ट कपल्ड विथ कॉजिंग, मतलब कॉजिंग क्या, कॉजिंग डेथ, हर्ट और रॉन्गफुल रिस्ट्रेंट, या attempt of causing death, hurt और रॉन्गफुल रिस्ट्रेंट होगा, तो ऐसा जो थेफ्ट है वो रॉबरी में कन्वर्ट होगा। पहला तो ये। दूसरा, थेफ्ट अगर कपल्ड विथ होगा fear of instant death, fear of instant hurt और fear of instant wrongful restraint, तो ये थेफ्ट रॉबरी में कन्वर्ट हो जाएगा। ठीक है, तो ये दो सिचुएशन में थेफ्ट जो है वो रॉबरी होगा। और एक्सटॉर्शन कब रॉबरी होगा, तो extortion coupled with fear of instant death, instant hurt और इंस्टेंट रॉन्गफुल रिस्ट्रेंट, जब ये इसके साथ कपल्ड होगा तो एक्सटॉर्शन जो है वो रॉबरी कहलाएगा। ठीक है, फिर से theft if coupled with causing और attempt of causing death, hurt या रॉन्गफुल रिस्ट्रेंट, तो थेफ्ट जो है वो रॉबरी कहलाएगा। अगर theft fear of instant death, instant hurt और इंस्टेंट रॉन्गफुल रिस्ट्रेंट होगा तो ये रॉबरी कहलाएगा। उसी तरह एक्सटॉर्शन जब fear of instant death, instant hurt या इंस्टेंट रॉन्गफुल रिस्ट्रेंट होगा तो ये एक्सटॉर्शन रॉबरी कहलाएगा। एग्जाम्पल देखिए रॉबरी का। ये ने जेड को जमीन पे फोर्सफुली लिटा दिया, ठीक है, और उसको रॉन्गफुली कन्फाइन कर दिया, रॉन्गफुली रिस्ट्रेन कर दिया, मतलब उसको कस के पकड़े हुए, और इसके बाद उसके पॉकेट से, यानी कि जेड के पॉकेट से पैसे और ज्वेलरी निकाल लेता है, तो कहलाएगा कि ए ने रॉबरी कमिट की, क्योंकि एक तो यहाँ पे उसने चोरी की, मतलब मनी और ज्वेलरी उसके पॉकेट से निकाला, दूसरा उसको रॉन्गफुल, उसका रॉन्गफुल रिस्ट्रेंट किया, तो wrongful restraint plus theft equal to robbery.
इसके बाद दूसरा है, ये जो है वो जेड से मिलता है किसी हाईवे पे, उसको पिस्टल दिखाता है और बोलता है कि अपना पर्स दे दो। तो जब पिस्टल दिखाता है इसका मतलब क्या हुआ कि उसको इंस्टेंट फियर ऑफ हर्ट था, ठीक है। तो instant fear of hurt plus extortion, तो ये दोनों मिलके हो गया आपका रॉबरी, सही है। चलिए आगे देखते हैं, dishonest misappropriation of property. Misappropriation का मतलब है किसी प्रॉपर्टी का कन्वर्सन या उसका यूज करना, ठीक है। तो और जब ये मिसअप्रोप्रिएशन डिसऑनेस्टली हो जाए तो ये crime of dishonest misappropriation of property कहलाता है। देखिए, whoever dishonestly misappropriates, misappropriate का मतलब क्या है? टू अप्रोप्रिएट रॉन्गली और अनलॉफुली, जैसे कि थेफ्ट और एम्बेजलमेंट में होता है। एम्बेजलमेंट एक यूके में यूज होने वाला टर्म है जो थेफ्ट के जैसा ही होता है। तो डिसऑनेस्ट मिसअप्रोप्रिएशन या कन्वर्सन, कन्वर्सन मीन्स बेच दिया कोई सामान, कोई मूवेबल प्रॉपर्टी और उसका पैसे का यूज कर लिया। तो जो कोई ऐसा काम करता है, मतलब या तो डिसऑनेस्टली मिसअप्रोप्रिएट्स करता है, मतलब डिसऑनेस्टली उसका यूज करता है, या उसे बेच के उसके पैसे मिले पैसे को यूज करता है, तो उसको बोलेंगे कि उसने offence of dishonest misappropriation of property किया, ठीक है। इसका पनिशमेंट दो साल तक का हो सकता है, या फाइन हो सकता है, या फिर दोनों हो सकता है। एग्जाम्पल देखिए, ये ने जेड का प्रॉपर्टी लिया जेड के पोजीशन से, लिया कैसे? गुड फेथ में, ठीक है। Believing at any time at any time when he takes it that the property belongs to him. मान लीजिए कि ये एक क्लब जाता है, ठीक है, वहां पे जो छाता रखने की खुटियां होती है वहां पे एक छाता टंगा हुआ है। ये वहां से क्लब जब जाता है तो बारिश नहीं हो रही थी, जब बाहर निकलता है तो बारिश हो रही थी। तो ये जो खूंटियों पे छाते टंगे हुए हैं तो उसमें से एक छाता को देख के ए को लगता है कि ये छाता तो ए का है, मतलब उसका अपना है, तो उसको लेके घर आ जाता है बारिश से बचते हुए। घर आके देखता है कि उसका छाता ऑलरेडी है, यानी कि जब फर्स्ट टाइम इसने छाता लिया तो गुड फेथ में लिया कि ये छाता जो मैं उठा रहा हूँ ये मेरा है, लेकिन जब घर आके देखता है कि ये छाता तो मेरा नहीं है, तो ऐसे केस में पहले उसके पास कोई डिसऑनेस्ट इंटेंशन नहीं था, लेकिन अगर वो जब ये पाता है कि ये छाता उसका नहीं है, उसके बाद भी वो यूज कर लेता है या उसको किसी तरह बेच बेच के इस्तेमाल कर लेता है पैसा, तो इसको हम बोलेंगे कि ये has committed the offence of dishonest misappropriation of property.
नेक्स्ट है क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट। इसको हिंदी में बोलते हैं अमानत में खयानत। इसका मतलब क्या है, समझिए इस बात को। अगर एक्स कोई प्रॉपर्टी देता है वाई को रखने के लिए और बाद में वाई इस प्रॉपर्टी को नहीं लौटाता है, तो हम बोलते हैं, बोलेंगे कि वाई ने क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट किया। ठीक है, इसका एग्जाम्पल देखिए, आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा। ये is a ware house keeper, मतलब एक ये जो है वो लोगों का सामान कुछ पैसे के बदले में रखता था। जेड कहीं जर्नी में जा रहा था और जेड ने क्या किया कि अपने सारे फर्नीचर ए को रखने दिया। ठीक है, अब जब जेड जर्नी पे था उस समय क्या करता है, ये सारे फर्नीचर्स को बेच देता है। अब बेच दिया तो जेड वापस आएगा तो उसे तो फर्नीचर मिलेगा नहीं, तो इसको बोलेंगे ये has committed criminal breach of trust. ठीक है, दूसरा एग्जांपल देखिए कि ये एक कैरियर वाला है। ठीक है, कैरियर वाला है, उसको जेड ने अपने कुछ प्रॉपर्टी दी कहीं और डिलीवर करने के लिए। ठीक है, ये क्या करता है कि ये ने उस प्रॉपर्टी को जो कैरियर मतलब जिसको कैरी करने के लिए दिया गया था वो प्रॉपर्टी को मिसअप्रोप्रिएट कर लेता है। तो यहाँ पे बोलेंगे कि ये ने criminal of breach of trust का ऑफेंस कमिट किया है। चीटिंग बहुत कॉमन वर्ड है, हर कोई, हम हर दिन लगभग इसको सुनते हैं कि एक ने ए ने बी को चीट किया एटसेट्रा एटसेट्रा। तो चीटिंग होता क्या है? तो चीटिंग एक ऐसा ऑफेंस है जिसमें जो ऑफेंडर है, सपोज एक्स, वो छल पूर्वक वाई को कोई प्रॉपर्टी डिलीवर करने के लिए कर, विवश कर देता है। ये छल कुछ भी हो सकता है, बहला फुसला के, फ्रॉडुलेंटली, डिसऑनेस्टली, और जि, जिसकी वजह से वाई कोई प्रॉपर्टी डिलीवर कर देता है। कैसे कंडीशन में? अगर ये डिसीटफुल एक्ट एक्स ने नहीं किया होता तो वाई इस प्रॉपर्टी को नहीं डिलीवर करता। तो ऐसे केस में हम बोलेंगे कि एक्स ने वाई पे, वाई के साथ चीटिंग की है। ठीक है, एक बार इसको पढ़ते हैं। Whoever by deceiving any person, whoever यहाँ माना एक्स, डिसीविंग एनी पर्सन यानी वाई को फ्रॉडुलेंटली और डिसऑनेस्टली इंड्यूसेस द पर्सन, यहाँ कौन, Y, so deceived to deliver any property to any person, to any person ये एक्स भी हो सकता है, जेड भी हो सकता है, और to consent that any person shall retain any property और intentionally induces the person so deceived to do or omit to do anything which he would not do or omit if he were not so deceived, and which act or omission causes or is likely to cause damage or harm to that person in body, mind, reputation or property is said to cheat. क्या मतलब हुआ? एक्स वाई को डिसीव करता है। किस लिए डिसीव करता है? और डिसीव करने की वजह से वाई क्या है कि कुछ ऐसा काम करने को तैयार हो जाता है जो ये नहीं करता अगर इसको डिसीव नहीं किया जाता, या कुछ ऐसा काम नहीं करता है जो अगर ये डिसीव नहीं किया जाता तब करता। तो ऐसे केस में हम कहेंगे कि एक्स ने वाई को चीट किया है। ठीक है, अगला देखिए एग्जाम्पल चीटिंग का। ये by falsely pretending to be in the civil service intentionally deceives Z and thus dishonestly induces Z to let him have on credit goods for which he does not mean to pay. ये चीट्स। इसको एग्जाम्पल को समझिए। जेड एक शॉपकीपर है और ये इसके पास जाता है और बोलता है कि मैं एक आईएएस ऑफिसर हूँ, मुझे उधारी पे सामान दे दो। ठीक है, और जेड ये विश्वास के साथ कि ये तो एक आईएएस ऑफिसर है, झूठ नहीं बोलेगा, पैसे लेके कहीं नहीं जाएगा, ये सामान दे देता है। तो यहाँ पे बोलेंगे कि ये ने चीट कमिट किया है। ठीक है, इसके बाद अब दूसरा है कि ये एक शॉपकीपर है, ठीक है, इसने कोई आर्टिकल बेच रहा है, किसको, जेड को, और यहाँ पे कोई एक सिंबल ऐसा मार्क बनाया कि मान लीजिए ये एक कोई टिफिन बॉक्स है, ये लोकल मेड है लेकिन इस पे इसने सेलो लिख दिया, ठीक है, और ये सेलो लिख के जेड को ये विश्वास दिलाता है कि ये सेलो कंपनी का बहुत ही बढ़िया टिफिन है, तो कहेंगे कि ये ने चीट किया है।
Cheating by personation. Cheating by personation का मतलब क्या है कि एक्स सपोज जाता है जेड के पास और बोलता है कि मैं एक वाई हूँ जो कि बहुत बड़ा बैंकर है। मतलब एक्स ये नहीं बोलता कि मैं एक्स हूँ, बोलता है वाई है जो कि एक ही बहुत ही रिनॉन्ड पर्सनालिटी है या बैंकर है एटसेट्रा। तो यहाँ पे बोलेंगे कि X has committed an offence of cheating by personation. ठीक है, अब इसमें ये भी हो सकता है कि वाई जो हो ये रियल पर्सन हो या रियल पर्सन ना हो, मतलब काल्पनिक आदमी हो, तो भी कहेंगे कि एक्स ने offence of cheating by personation की है। एग्जाम्पल देखिए, ये cheats by pretending to be a certain rich banker. अभी मैंने एग्जाम्पल दिया, सर्टेन रिच बैंकर बन के किसी को धोखा देता है, सेम नाम का बताता है। मतलब ये बोलता है कि मैं बी हूँ जो कि बहुत बड़ा बैंकर है, मतलब बी एक बहुत बड़ा बैंकर है और ये खुद को प्रेजेंट कर रहा है एज ए बी, तो कहेंगे कि ये हैज चीटेड बाय पर्सोनेशन। दूसरा एग्जाम्पल देखिए, ये बोलता है कि वो बी है जो ऑलरेडी मर चुका है, तो यहाँ भी ये को बोले कि वो offence of cheating by personation किया। भले मैंने अभी बताया कि एक्स जिसको मतलब जो बन के खुद को रिप्रेजेंट कर रहा है वो पर्सन जिंदा है या मुर्दा, उससे फर्क नहीं पड़ता। अगर एक्स वाई बन के खुद को रिप्रेजेंट कर रहा है जेड के सामने, तो X will be liable for, for the offence of cheating by personation. ठीक है, अब आइए देखिए मिसचीफ। मिसचीफ का मतलब क्या है? तो मिसचीफ का मतलब है किसी प्रॉपर्टी को डिस्ट्रॉय करना। ठीक है, डिस्ट्रॉय करने का मतलब क्या है? तो डिस्ट्रॉय करने का मकसद है कि किसी को नुकसान पहुंचाना। मतलब एक्स जो है वो वाई के प्रॉपर्टी को इंटेंशनली नुकसान पहुंचा रहा है, ये सोच के कि इसकी प्रॉपर्टी को डिस्ट्रॉय कर देंगे तो वाई को नुकसान हो जाएगा, तो इसको हम बोलते हैं मिसचीफ। इसके अलावा ये सिर्फ डिस्ट्रक्शन नहीं, अब सपोज आप किसी क्लासरूम में बैठे हुए हैं और यहाँ पे प्रोजेक्टर लगा हुआ है, ठीक है, प्रोजेक्टर से स्क्रीन पे कंटेंट चलते हैं। अगर किसी स्टूडेंट ने इसके लेंस को घिस दिया फ्लिंट पेपर से, तो इसकी उपयोगिता कम हो गई, इसका वैल्यू कम हो गया, तो ये भी मिसचीफ के अंतर्गत आएगा। ठीक है, और एक चीज और देखिए, ये एक्सप्लेनेशन में क्या बोलता है कि जो ऑफेंडर है, ठीक है, उसको ये पता होना जरूरी नहीं है कि ये प्रॉपर्टी किसकी है। अगर वो कोई भी प्रॉपर्टी को डिस्ट्रॉय करता है, ठीक है, तो वो मिसचीफ के लिए लायबल होगा। और ये प्रॉपर्टी पब्लिक प्रॉपर्टी भी हो सकती है या प्राइवेट प्रॉपर्टी भी हो सकती है, ठीक है। प्रॉपर्टी ऑनरलेस हो या किसी के पोजीशन में हो, उससे फर्क नहीं पड़ता है। अगर प्रॉपर्टी को डिस्ट्रॉय किया तो ऑफेंस ऑफ मिसचीफ होगा। दूसरा इसका एक्सप्लेनेशन क्या बोलता है कि अगर सपोज एक्स और वाई दोनों मिलकर एक मान लीजिए हॉर्स की ऑनरशिप है, मतलब दोनों मिलकर एक हॉर्स खरीदा है और किसी एक ने मान लीजिए एक्स ने घोड़े को मार दिया, तो ये एक प्रॉपर्टी डिस्ट्रॉय हुए, तो ये भी मिसचीफ कहलाएगा, although X was the joint owner. Example देखिए, ये ने जानबूझकर जेड का वैल्यूएबल सिक्योरिटी को जला दिया, जिसकी वजह से जेड को लॉन्ग रॉन्गफुल लॉस हुआ, तो कहेंगे कि ये ने मिसचीफ कमिट किया, ठीक है। दूसरा एग्जाम्पल देखिए, ये क्या करता है कि जेड का आइस हाउस में पानी की पानी की धारा छोड़ देता है, जिससे वहां रखे आइस मेल्ट कर जाते हैं। अब जब मेल्ट कर जाते हैं तो इससे क्या होगा कि जेड को रॉन्गफुल लॉस होगा, तो ऐसे में कहेंगे कि ये has committed the offence of mischief. Criminal trespass. Criminal trespass का मतलब क्या है कि अगर कोई पर्सन दूसरे की प्रॉपर्टी में, ठीक है, घुसता है, क्यों घुसता है, तो intention to commit an offence, या जो ऑनर है प्रॉपर्टी का उसको धमकाने के उद्देश्य से, या उसको इंसल्ट करने के उद्देश्य से, या उसको एनॉय करने के उद्देश्य से, तब कहेंगे कि उसने क्रिमिनल ट्रेसपास किया, ठीक है। ये पहला कंडीशन हुआ। मतलब सपोज एक्स यहाँ वाई के प्रॉपर्टी में घुस रहा है, पहला सिचुएशन है घुस रहा है, किस लिए घुस रहा है, तो कोई ऑफेंस कमिट करने के लिए, या वाई को आ, धमकी देने के लिए, या वाई का इंसल्ट करने के लिए, या वाई को एनॉय करने के लिए। तो फर्स्ट है कि ये घुस रहा है इन सब पर्पस के लिए, तब कहेंगे कि एक्स ने क्रिमिनल ट्रेसपास किया। दूसरा सिचुएशन क्या है कि एक्स वाई के प्रॉपर्टी पे इनविटेशन के बाद गया, ठीक है, लेकिन जिस पर्पस के लिए इसे इनवाइट किया गया था वो पर्पस खत्म हो गया, उसके बाद भी एक्स यहाँ स्टे कर रहा है। और स्टे करने का पर्पस क्या था, तो स्टे करने का पर्पस वही है, to commit an offence, to intimidate यानी वाई को धमकी देना, वाई का इंसल्ट करना या वाई को एनॉय करना। तो पहला में इंटर कर रहा है इन सब पर्पस के लिए, और दूसरा में गया तो लॉफुली था लेकिन वहां स्टे कर रहा है। तो ये दोनों सिचुएशन में हम बोलेंगे कि एक्स ने क्रिमिनल ट्रेसपास कमिट किया है। अगला देखिए हाउस ट्रेसपास। ये क्रिमिनल ट्रेसपास का ही एक फॉर्म है। तो वहां पे क्रिमिनल ट्रेसपास में किसी की प्रॉपर्टी में घुसना था, और ये हाउस ट्रेसपास में क्या होता है कि किसी बिल्डिंग, टेंट और वेसल में घुसना, मतलब criminal trespass committed on building, tent और वेसल को हम बोलते हैं हाउस ट्रेसपास, ठीक है। तो इस तरह से आपका क्रिमिनल ट्रेसपास और हाउस ट्रेसपास में डिफरेंस भी समझ में आ गया होगा आपको। इसमें एक चीज देखिए, एक्सप्लेनेशन क्या बोलता है कि अगर मान लीजिए ये एक हाउस है, हाउस बिलोंग टू वाई, इसमें एक विंडो है, तो अगर एक्स क्रिमिनल ट्रेसपास करता है और उसमें सिर्फ अपना एक हाथ भी घुसाता है तो इसको हम बोलेंगे हाउस ट्रेसपास से किया है एक्स ने। नेक्स्ट है फोर्जरी। ये टर्म भी आप बहुत सुनते होंगे। ये फोर्जरी का मतलब क्या है कि किसी डॉक्यूमेंट में हेरफेर करना, ठीक है। और हेरफेर करने का पर्पस क्या होता है, तो किसी को डैमेज या इंजुरी पहुंचाना, ठीक है। और ये इंजुरी किसको है, या तो पब्लिक को या किसी पार्टिकुलर पर्सन को। किस लिए, टू सपोर्ट एनी क्लेम और टाइटल। मतलब क्या है, इसको ऐसे समझिए, एक्स ने वाई को एक लाख का लोन दिया, ठीक है, एक लाख का लोन दिया और एक एग्रीमेंट हुआ कि वाई विद इन टू इयर्स इसको वापस कर देगा। लेकिन बीच में एक्स ने क्या किया कि ये एक लाख को एक जीरो बैठा के टेन लाख कर दिया। तो ये जो एक लाख को टेन लाख किया गया है तो इसको हम बोलेंगे फोर्जरी। इसमें क्या होगा कि वाई को नौ लाख का नुकसान होगा, रॉन्गफुल नुकसान होगा, और एक्स को नौ लाख का रॉन्गफुल गेन होगा, ठीक है। तो ऐसे ऑफेंस को हम बोलते हैं फोर्जरी। मतलब किसी डॉक्यूमेंट में कुछ हेर फेर करना, कुछ करना, अमाउंट चेंज करना या उसके टर्म एंड कंडीशन चेंज करने को हम लोग बोलते हैं फोर्जरी। एग्जाम्पल देखिए, ये has a letter of credit upon B for rupees ten thousand और इस टेन थाउजेंड को उसने एक लाख बनाया, जो अभी मैंने एग्जाम्पल दिया था। मैंने एक लाख को टेन लाख वहां किया था, यहाँ पे क्या किया इसने टेन लाख में एक जीरो बैठा के उसको वन लाख किया है। तो यहाँ पे बी को डिफ्रॉड करने का इंटेंशन था, तो कहेंगे कि A has committed forgery. Next है, ए ने जेड की अथॉरिटी के बिना जेड का सील एक डॉक्यूमेंट पे लगाया, ठीक है, और जिससे ये अपीयर होता है कि जेड जो है वो ए को अपना प्रॉपर्टी दे रहा है। तो यहाँ पे जब जेड ऐसा कर नहीं रहा है, लेकिन ये धोखे से इसका सील लेके उस डॉक्यूमेंट पे लगाया, जिससे ये प्रॉपर्टी इसको ट्रांसफर हो जाएगी। तो यहाँ पे कहेंगे कि ए ने जेड को रॉन्गफुल लॉस कराने की कोशिश की, सील, झूठा सील लगा के विदाउट जेड की अथॉरिटी, तो हम बोलेंगे कि ये हैज कमिटेड फॉर्जरी, ठीक है। नेक्स्ट देखिए बाइगेमी। बाइगेमी का मतलब क्या होता है कि एक से अधिक शादी करने को हम बोलते हैं बाइगेमी। अब मान लीजिए एक हस्बैंड और वाइफ हैं, लीगली वेडेड हस्बैंड और वाइफ हैं, दोनों जिंदा हैं, दोनों की शादी अभी सबसिस्टिंग है, मतलब वैलिड है। ऐसे केस में एच अगर एक्स से शादी करता है तो बोलेंगे कि एच ने बाइगेमी का ऑफेंस किया, या डब्ल्यू किसी वाई से शादी करती है तो बोलेंगे डब्ल्यू ने बाइगेमी किया है। नेक्स्ट है एडल्ट्री। एक चीज ध्यान दीजिएगा, एडल्ट्री टर्म जो है वो लीगल टर्म्स में भी बताया गया है, लेकिन लीगल टर्म्स में थोड़ा सा कॉन्सेप्ट अलग है, और जब हम इंडियन पेनल कोड के बारे में बात करते हैं तो यहाँ जो ऑफेंस है वो स्लाइटली डिफरेंट है। जो एडल्ट्री है अंडर आईपीसी, उसमें उसका केस ऐसा है कि हस्बैंड और wife legally wedded husband and wife हैं, और ऐसे में डब्लू किसी एक्स के साथ सेक्सुअल इंटरकोर्स करती है और एक्स को या तो ये पता हो कि डब्लू मैरिड है या एक्स के पास रीजन टू बिलीव हो कि डब्लू मैरिड है, तब ये एक्स जो है वो एडल्ट्री के ऑफेंस के लिए लायबल होगा। पर डब्लू को ना तो हम एबेटर बोलेंगे ना ही ये इसको पनिश किया जाएगा, मतलब ये ऑफेंडर नहीं कहलाएगी, ठीक है। तो एक चीज ध्यान रखिएगा, जो लीगल टर्म में एडल्ट्री है वो और एडल्ट्री जो आईपीसी में है उसमें थोड़ा सा डिफरेंस है। लीगल टर्म को भी मैं एक बार समझाता हूँ, ये लीगल टर्म का एडल्ट्री बता रहा हूँ मैं।
एच और W legally wedded husband and wife है। अगर एच किसी एक्स के साथ सेक्सुअल इंटरकोर्स करता है या डब्ल्यू किसी वाई के साथ सेक्सुअल इंटरकोर्स करती है, तो दोनों केस में यहाँ पे बोलेंगे कि हस्बैंड हैज कमिटेड एडल्ट्री और यहाँ पे बोलेंगे W has committed the, committed adultery. ठीक है, ये आपका लीगल टर्म का कॉन्सेप्ट है, जबकि ये आईपीसी का कॉन्सेप्ट है जिसमें मैरिड लेडी वो अगर एक्स्ट्रा मैरिटल सेक्सुअल इंटरकोर्स में इंटर करती है तो जिसके साथ सेक्सुअल इंटरकोर्स करती है अगर उसे ये नॉलेज हो या रीजन टू बिलीव हो कि डब्ल्यू ऑलरेडी मैरिड है तो ये सिर्फ लायबल होगा एडल्ट्री के लिए। हस्बैंड के केस में ऐसा कोई प्रोविजन नहीं है आईपीसी में। नेक्स्ट है डिफेमेशन। डिफेमेशन का मतलब हिंदी मीनिंग होता है मानहानि। बहुत ही रिसेंट डेज में आपने सुना होगा Mister Arun Jaitley has filed a suit for defamation against Mister Arvind Kejriwal. तो देखिए, डिफेमेशन जो है वो सिविल रॉन्ग भी है जो कि आपको टॉर्ट में आता है, और दूसरा क्रिमिनल रॉन्ग भी है, क्राइम भी है। ठीक है, ये आपको आईपीसी में मिलेगा। तो डिफेमेशन होता क्या है? तो डिफेमेशन का मतलब है कि कोई व्यक्ति किसी अपने कथन से किसी दूसरे का जो रेपुटेशन है वो लोअर डाउन करता है, तो उसको हम डिफेमेशन कहते हैं। ठीक है, मतलब क्या है, एक्स वाई के बारे में कुछ झूठी चीजें प्रचारित करता है जिससे कि वाई का रेपुटेशन सोसाइटी में लोवर्ड हो, तो ऐसे में बोलेंगे कि एक्स ने डिफेमेशन का ऑफेंस किया है। ठीक है, अब इसका एक्सप्लेनेशन वन क्या बोलता है कि अगर कोई व्यक्ति मर गया है और उसके बारे में कोई डिफेमेटरी वर्ड बोला जाता है, ठीक है, तो वो भी डिफेमेशन माना जाएगा अगर ये मरा हुआ व्यक्ति जीवित होता और उन शब्दों से इसका डिफेमेशन होता तब। ठीक है, मतलब क्या है कि एक्स मान लीजिए वाई के खिलाफ कोई डिफेमेटरी वर्ड बोलता है, ये मान लीजिए कि आज 20 जनवरी 2018 को बोलता है, तो यहाँ पे मान लीजिए कि ये डिफेमेशन हो गया। अब वाई की डेथ हो जाती है, सपोज सेकेंड फेब 2018 को इसकी डेथ हो गई, और वही सेम वर्ड्स एक्स वाई के खिलाफ बोलता है सेकेंड ऑफ मार्च 2018, तो यहाँ भी एक्स लायबल होगा डिफेमेशन के लिए, क्योंकि ये वही वर्ड है जो 20 जनवरी को वाई के लिए डिफेमेटरी होते हैं। ठीक है, इसके बाद एक्सप्लेनेशन टू क्या बोलता है, यहाँ पे हमने ह्यूमन बॉडी की बात की थी, ह्यूमन बॉडी नहीं ह्यूमन रेपुटेशन, मतलब एक्स वाई के खिलाफ डिफेमेटरी वर्ड बोलता है। एक्सप्लेनेशन टू में क्या है कि एक्स किसी कंपनी या एसोसिएशन ऑफ पर्सन वगैरह के बारे में बोलता है। मतलब मान लीजिए एक्स बोलता है आज कि एबीसी कंपनी का प्रोडक्ट अच्छा नहीं है, और अगर ये झूठा आरोप लगाता है तो X will be liable for defamation. इसमें कुछ और भी एक्सेप्शन एक्सप्लेनेशंस हैं। इसमें क्या है कि एक्सप्लेनेशन थ्री देखिए, इसमें अगर हम अल्टरनेटिव की बात करते हैं, अल्टरनेटिव मतलब आइदर वे, बोलना कुछ है बोल कुछ और रहे हैं, और उससे अगर ये पता चलता है कि नहीं ये डिफेमेशन है, मतलब इसका मीनिंग कुछ और निकल के ये डिफेमेटरी हो रहा है, ये प्रूफ हो रहा है, तो हम बोलेंगे कि जो ऑफेंडर है वो ऑफेंस ऑफ डिफेमेशन किया। नेक्स्ट जो एक्सप्लेनेशन चार है वो ये बोलता है कि अगर मान लीजिए, मैं चार एक्सप्लेनेशन चार को समझाता हूँ, एक्स ने वाई के खिलाफ कुछ झूठा चीज बोल भी दिया, लेकिन उससे वाई के रेपुटेशन को नुकसान नहीं हुआ, तो ये डिफेमेशन नहीं कहलाएगा। ठीक है, एग्जाम्पल देखिए, ये कहता है कि जेड एक ऑनेस्ट आदमी है, वो बी की घड़ी नहीं चुराया। ठीक है, अब इस सेंटेंस से अगर ऐसा लगता है कि लोगों को ऐसा विश्वास हो कि जेड ने ही बी की घड़ी चुराई है, तो इसको बोलेंगे कि ये ये ने डिफेमेशन कॉज किया है। ठीक है, नेक्स्ट है, ये ने पूछा कि उसकी घड़ी, ये ने पूछा कि बी की घड़ी को किसने चुराया है। अब ये सुन के ये बोलता है कि जेड ने। ठीक है, जिससे लोगों को लगा है कि जेड ने ही चुराया है, तो इसको हम बोल सकते हैं कि ए ने डिफेमेशन किया है, अनलेस अनलेस ये जो वर्ड है वो किसी एक्सेप्शन में नहीं आते हैं। एक्सेप्शन में नहीं आते हैं का मतलब क्या है कि मान लीजिए जेड ने ही चुराया हो, ठीक है, और ये पूछ रहा है कि बी की घड़ी को किसने चुराया, ये बोलता है कि जेड ने चुराया, और इनफैक्ट जेड ने ही चुराया है, तो ये डिफेमेशन नहीं होगा, यानी कि अगर ट्रूथ बोला जा रहा है तो ये डिफेमेशन नहीं होगा।
नेक्स्ट जो है वो है क्रिमिनल इंटिमिडेशन। क्रिमिनल इंटिमिडेशन का मतलब क्या है? इंटिमिडेशन मीन्स किसी को धमकी देना, ठीक है, किसी को धमका कर कोई काम करवाना, ठीक है। Whoever threatens another with an injury, injury to his person, reputation or property, or to the person or reputation of anyone in whom that person is interested. क्या मतलब है? एक्स धमकी देता है वाई को, किस बात की? कि मैं नुकसान पहुंचाऊंगा तुम्हारे, मतलब तुम्हें या तो इंजुरी पहुंचाऊंगा या तुम्हारे रेपुटेशन को इंजुरी पहुंचाऊंगा या तुम्हारे प्रॉपर्टी को इंजुरी पहुंचाऊंगा, ये बोलता है। या बोलता है कि मैं तुम्हारे किसी रिलेटिव को, तुम्हारे बेटे या तुम्हारे बेटी या तुम्हारी वाइफ को उसको नुकसान पहुंचाऊंगा या उनके रेपुटेशन को नुकसान पहुंचाऊंगा या उनके प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचाऊंगा अगर तुमने ऐसा नहीं किया। मतलब एक्स कुछ काम कर रहा है धमकी देके, तो इसको हम लोग बोलते हैं एक्स कुछ काम करने को बोल रहा है वाई को धमकी देकर, तो ऐसे में हम बोलेंगे कि एक्स ने क्रिमिनल इंटिमिडेशन कॉज किया। अब इसका एक्सप्लेनेशन क्या बोलता है कि अगर मान लीजिए ये एक्स यहाँ पे वाई के सन, डॉटर और डब्ल्यू के बारे में धमकी दे रहा है, अगर एक्स को धमकी दे उसके डिसीज्ड फादर के बारे में कि अगर तुमने ऐसा नहीं किया तो मैं तुम्हारे मरे हुए पिता को बदनाम कर दूंगा, और वाई को कंपेल करता है कुछ करने के लिए, तो भी हम बोलेंगे कि X has caused the offence of criminal intimidation. Example देखिए, ये बोलता है बी को कि अगर तुमने मेरे खिलाफ कोई सिविल सूट फाइल की तो मैं तुम्हारा घर जला दूंगा, तो ये हुआ ऑफेंस ऑफ क्रिमिनल इंटिमिडेशन, ठीक है। अब ये लॉ ऑफ क्राइम का सेकंड वीडियो में हम लोग कुछ थोड़े बहुत लॉ ऑफ एविडेंस के बारे में भी पढ़ेंगे। लॉ ऑफ एविडेंस एक प्रोसीजरल लॉ है। मैंने लॉ ऑफ क्राइम के वीडियो वन में प्रोसीजरल लॉ और सब्सटेंटिव लॉ में डिफरेंस बताया है, वहां आप एक बार जरूर देखिएगा। तो लॉ ऑफ एविडेंस जो है वो प्रोसीजरल लॉ है। जब कोई केस कोर्ट में पहुंचता है तो कैसे कैसे एविडेंसेस दिए जाते हैं, मतलब उनका सीक्वेंस क्या है और कौन से एविडेंस दिए जा सकते हैं, कौन से नहीं दिए जा सकते हैं, इन सब चीज़ों के बारे में लॉ ऑफ एविडेंस बताता है। तो पहले देखिए कि एविडेंस का मतलब क्या है। तो एविडेंस का मतलब है। ये जो टर्म है वो लेटिन टर्म एविडेयर से डेराइव किया गया है और एविडेयर का मतलब होता है टू शो क्लियरली, मतलब किसी चीज को स्पष्ट रूप से दिखाना। टू मेक प्लेनली सर्टेन, मतलब किसी चीज को सर्टेन बनाना। टू एसर्टेन और टू प्रूव, ये सब मतलब होता है एविडेयर का, यानी एविडेंस का। अब एविडेंस क्या क्या इंक्लूड करता है, तो ये इंक्लूड करता है ऑल लीगल मीन्स, मतलब हर तरह का legal means except exclusive of, exclusive of मतलब एक्सेप्ट मेयर आर्गुमेंट, यानी कि कोर्ट में जो मेयर सिंपली सिर्फ सिर्फ आर्गुमेंट होते हैं उसको छोड़ दिया जाए, तो जो भी लीगल मीन्स हैं किस चीज के लिए, किसी फैक्ट को प्रूव और डिसप्रूव करने के लिए, ठीक है, किसी फैक्ट को प्रूव और डिसप्रूव करने के लिए जो भी लीगल मीन्स हैं जिससे कि किसी चीज का ट्रूथ को हम जुडिशियल इन्वेस्टिगेशन से प्रूव कर सके, तो वैसे चीजों को, वैसे फैक्ट्स को हम बोलते हैं एविडेंस, ठीक है। तो मतलब कोई भी लीगल मीन्स जो किसी भी फैक्ट्स को प्रूव और डिसप्रूव करने में हेल्पफुल होता है उसको हम बोलते हैं एविडेंस। कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स देखिए लॉ ऑफ एविडेंस में। तो एक पहला जो होता है वो फैक्ट इन इशू होता है। फैक्ट इन इशू का मतलब क्या है, तो ऐसे फैक्ट्स जिसको एक पार्टी एसर्ट्स करती है और दूसरी डिनाई करती है उसको हम बोलते हैं फैक्ट्स इन इशू। मतलब सपोज एक्स ने वाई के खिलाफ सूट फाइल किया for recovery of rupees one lakh, तो अगर एक्स बोलता है कि मैंने वाई को एक लाख रुपए दिए थे और वाई बोलता है कि एक्स ने वाई मुझे एक भी रुपये नहीं दिए, तो यहाँ पे क्या है, ये एसर्ट्स कर रहा है और ये डिनाई कर रहा है, तो ये फैक्ट इन इशू हुआ, ठीक है। अब दूसरा टर्म जो है वो रिलेवेंट फैक्ट। रिलेवेंट फैक्ट का मतलब क्या है, ये फैक्ट इन इशू है, इसको प्रूव करने में जो फैक्ट्स हेल्प करते हैं उसको हम बोलते हैं रिलेवेंट फैक्ट्स, ठीक है। अब आइए देखते हैं कि एविडेंस कितने तरह के होते हैं। तो पहला है डायरेक्ट एविडेंस। डायरेक्ट एविडेंस का मतलब क्या है कि सपोज कहीं पे एक्स और ने वाई को गोली मारी और इसको जेड ने देख लिया, तो जब जेड ने देख लिया मीन्स ये डायरेक्ट एविडेंस हुआ, ठीक है। सेकंड जो है वो सर्कमस्टेंशियल एविडेंस। एक्स ने वाई को मारा, ठीक है, इसका कोई चश्मदीद गवाह नहीं है, यानी कि डायरेक्ट विटनेस नहीं है। तो सर्कमस्टांसेस देखे जाएंगे कि शाम का समय था, एक्स वाई के घर में गया, वाई अकेला था, ठीक है, और एक्स बाहर आया, और एक्स के अंदर जाने और वाई एक्स के बाहर आने के बाद इस वाई के घर में ना कोई गया ना यहाँ से बाहर आया, और पाया गया कि वाई की डेथ हुई है गोली लगने से, तो सर्कमस्टांसेस बोल रहे हैं कि एक्स ने ही वाई को मारा है, तो ये बोलेंगे सर्कमस्टेंशियल एविडेंस। नेक्स्ट है here, hearsay evidence. Hearsay means सुना सुनाया। अब देखिए इस एग्जाम्पल में एक्स ने वाई को मारा जिसको जेड ने देखा, तो ये हम बोलते हैं कि जेड का जो एविडेंस होगा वो डायरेक्ट होगा। अब मान लीजिए जेड जाके किसी ए को बताता है कि एक्स ने वाई को मारा, और ये ए जो है वो कोर्ट में जाता है और बोलता है कि मुझे जेड ने बताया, मुझे जेड ने बताया कि एक्स ने वाई को मारा। ये कोर्ट में जाता है और बोलता है कि जेड ने मुझे बताया कि एक्स ने वाई ने मारा है, वाई को मारा। तो यहाँ पे जो ए का स्टेटमेंट है इसको हम बोलेंगे हियर से एविडेंस, सुनी सुनाई बात, ठीक है। नेक्स्ट है डॉक्यूमेंट्री एविडेंस, मतलब डॉक्यूमेंट के फॉर्म में जो एविडेंस देते हैं उसको हम डॉक्यूमेंट्री एविडेंस कहते हैं। और ये जो डॉक्यूमेंट्री एविडेंस है ये दो तरह के होते हैं। पहला प्राइमरी एविडेंस यानी जो ओरिजिनल होता है, और दूसरा होता है सेकेंडरी एविडेंस। कुछ कंडीशन फुलफिल करने के बाद ये प्राइमरी एविडेंस का जो कॉपी होता है उसको हम बोलते हैं सेकेंडरी एविडेंस। ऑलराइट, और इस तरह से आपका लॉ ऑफ क्राइम का सेकेंड वीडियो कंप्लीट होता है। इसमें बताए गए कॉन्सेप्ट को आप बहुत अच्छे से पढ़िएगा और एग्जाम में के क्वेश्चंस को सॉल्व कीजिएगा। पर एक बात ध्यान में रखिएगा कि कभी-कभी यहाँ दिए गए कॉन्सेप्ट में और जो क्वेश्चन में दिया गया प्रिंसिपल है, इन दोनों में सिमिलैरिटी नहीं होगी, ठीक है। लेकिन आपको क्वेश्चन में दिए गए प्रिंसिपल को ही ट्रूथ मान के इसको ट्रू, मतलब जो प्रिंसिपल में दिया है वही ट्रूथ है, ये मानते हुए फैक्ट्स पे अप्लाई करना है और उसके अनुसार बेस्ट ऑप्शन को चूज करना है, ठीक है। तो आप कॉन्सेप्ट को ध्यान में रखिए, पर अगर प्रिंसिपल में कुछ कंट्राडिक्टरी या कुछ डिफरेंट प्रिंसिपल दिया हुआ है तो आप उस प्रिंसिपल को अप्लाई करके ही आंसर करेंगे, ठीक है। Thank you very much and all the best for the.